दोस्तों personal loan लेने के लिए मैं वीडियो बना बना कर थक गया हूं और वैसे आप भी थक गए होंगे अप्लाई कर करके, क्योंकि आपको लोन मिल ही नहीं रहा होगा। देखो, लोन ना मिलने के कई सारे रीजन होते हैं जिनको आपको ध्यान में रखना होगा। अगर आप आज उसको सुधारते हो तो आगे चल के आपको लोन मिल जाता है। कई बार लोगों के दिमाग में रहता है कि ठीक है यार, मैंने ये वाली वीडियो देख ली, अब अप्लाई कर लेता हूँ, कल फिर दोबारा अप्लाई कर लूँ, परसों फिर अप्लाई कर दूंगा, मेरे को मिल ही जाएगा। भाई अगर एक जहां पर रिजेक्ट हो रहा है उसका रीजन जानने की कोशिश करो कि रीजन क्या है। मेन दो चार रीजन होते हैं, अगर उनको आप ध्यान में रख के इसको अप्लाई करोगे तो आपको डेफिनेटली मिल जाएगा। अगर उनको ध्यान में नहीं रख रहे हो, आप सोच रहे हैं मैं बस यार धक्कम धक्कम लगाया जा रहा हूं और मिल ही जाएगा, तो ऐसा नामुमकिन वाली बात है। तो चलो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप आज जो इस लोन को अप्लाई करोगे कौन कौन सी बातें हैं जो आपको यहाँ पर ध्यान में रखना ताकि आप यहाँ से लोन ले पाओ। लोन का अमाउंट आपको यहाँ पे पांच हजार रुपए से लेकर के एक लाख रुपए तक का मिल जाएगा। तीनों टाइम की बात करें तो तीन महीने से लेकर के आपको चौबीस महीने तक का यहाँ पे टाइम मिल जाएगा। और जो एप्लीकेशन की बात करें तो एप्लीकेशन बिल्कुल ट्रस्टेड एप्लीकेशन है। तो यहाँ पे चलते हैं उसके एप्लीकेशन का अबाउट में चलकर सारी जानकारी शेयर करूंगा। इसके बाद लाइव अप्लाई करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से यहाँ से अपने बैंक अकाउंट में पैसे को ट्रांसफर करोगे। तो दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम है, आप देखेंगे Nira instant personal loan app. अगर इस एप्लीकेशन डाउनलोड की बात करें तो आप देखेंगे दस मिलियन डाउनलोड है। अगर इसके हम रेटिंग की बात करें तो फोर पॉइंट थ्री की रेटिंग है, जो कि इनफ है, बहुत बढ़िया है, क्योंकि हम लोग कोशिश करते हैं कि जो रेटिंग चार से ऊपर रहे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। अगर हम रिव्यू पे क्लिक करेंगे, रिव्यू देखना चाहेंगे तो यहाँ पे अलग अलग लोगों का अपना अपना एक्सपीरियंस है। जहां पर दोस्तों आप देखेंगे एक स्टार, चार स्टार, तीन स्टार, यहाँ पे लोगों ने अपने अपने तरीके से अपना अपना यहाँ पे एक्सपीरियंस शेयर किया हुआ है। फिलहाल हम यहाँ पे अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। उससे पहले हमें इस एप्लीकेशन के कुछ टर्म कंडीशन या फिर कुछ जानकारी जिनको हमको लेना बहुत ज्यादा जरूरी हो सकता है। यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं उनके अबाउट सेक्शन में। लोन की बात जैसे मैंने बता दिया आपको कि पांच हजार रुपए से लेकर के आपको एक लाख रुपए तक का लोन मिल जाएगा। सबसे जरूरी बात दोस्तों कि अगर हम किसी भी लोन को अप्लाई करते हैं, जो हमसे गलतियां होती हैं, एलिजिबिलिटी मेन होती है कि किसी भी लोन को आप लेना चाहते हो तो आप उसके लिए एलिजिबल हो या नहीं हो। जब रहो जब तो अप्लाई करो, यार नहीं हो तो मत अप्लाई करो, वीडियो ही मत देखो, चलेगा, लेकिन कम से कम पहले जानकारी ले लो यार सही ढंग से, तब जाकर काम करो। नहीं जो बार बार कहते हो मैंने पचासों में अप्लाई कर लिया, भाई पचासों में एक ही गलती करते हो, पचास क्या सौ में कर लो, कोई फायदा नहीं मिलेगा। यहाँ पे बिल्कुल क्लियरली इनकी कुछ रिक्वायरमेंट है जिनको आपको ध्यान में रखना होगा। जैसे कि अगर आपकी जो एज है वो बाईस से लेकर उनसठ के बीच में होनी चाहिए। ऐसा ना हो कि मान लीजिए आप सत्रह साल के, अठारह साल का लोन अप्लाई करने जा रहे हो, रिजेक्ट हो जाएगा, फिर आपको यार तो यहाँ लोन मिलता ही नहीं है, पहली गलती। दूसरी गलती जैसे इन्होंने बता दिया मिनिमम सैलरी आपकी बारह हजार रुपये पर मंथ की तो होनी चाहिए। अब आपको लगता है भाई मेरे पास कोई सैलरी स्लिप तो है ही नहीं, या फिर मेरा कोई इनकम है ही नहीं, मैं स्टूडेंट हूँ, फिर भी जाकर अप्लाई कर दूंगा, बारह हजार रुपये डाल दूंगा और उसके बाद मैं लोन ले लूंगा, तो भाई फिर भी लोन नहीं मिलेगा, फिर भी रिजेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो कुछ चीजें हैं उनको आप ध्यान में रखो। और रही बात, कई बार यहाँ पे क्या सिविल का नहीं दिखाया जाता, कई बार सिविल दिखाया जाता है कि भाई सात सौ, सात सौ पचास चाहिए, तो मिनिमम मान चलिए कम से कम सात सौ सिविल आपका होना चाहिए। ये अगर दो तीन चीजें आपके पास हैं, जिस भी एप्लीकेशन अप्लाई करने वाले उनकी रिक्वायरमेंट आप उनको पहले देख लेते हो, उसके बाद अप्लाई करोगे तो आपको डेफिनेटली लोन मिल जाएगा। मैं वीडियो सिर्फ इसलिए बनाता हूं ताकि आप एलिजिबिलिटी को देखते हुए काम करो।
और हर वीडियो में पहले ही एक्सप्लेन करता हूँ कि भाई कौन सा एप्लीकेशन है क्या क्या रिक्वायरमेंट है क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे देखने को, वो सारी जानकारी मैं आपको पहले शेयर करता हूँ। फिलहाल मैंने शेयर कर दी। अब चलते हैं अपने मेन पॉइंट पे, यहाँ पे लोन को अप्लाई करेंगे, फिर देखेंगे कितना सस्ता पड़ता है, कितना महंगा पड़ता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या लगने वाला है। फाइनल अपना ओपिनियन शेयर करूंगा कि आपको यहाँ से लोन लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। फाइनली दोस्तों इस एप्लीकेशन का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। सिंपल आप उस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ आने के बाद सिंपल इसको इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे और ये आपकी एप्लीकेशन यहाँ पे इंस्टॉल हो जाएगी। और यहाँ पे लिंक के थ्रू करिएगा ताकि मिलने के थोड़े चांसेस ज्यादा से ज्यादा रहे। इसके जस्ट बाद यहाँ पे आपको ओपन वाला बटन मिलेगा, ओपन पे क्लिक कर देंगे। इसके तुरंत बाद दोस्तों देखेंगे यहाँ पर आपसे लैंग्वेज पूछी जाती है, अपनी लैंग्वेज आप सेलेक्ट कर लेंगे, ओके पे क्लिक कर देंगे। इसके जस्ट बाद ही देखेंगे दोस्तों आपको यहाँ पे पूछा जाता है कि भैया आपको लोन की कितनी जरूरत है, यानी कि पांच हजार रुपए चाहिए या एक लाख रुपए चाहिए, जितनी जरूरत हो आप उसको इस तरीके से स्क्रॉल कर सकते हो। उसमें कटर कटर की आवाज आएगी जो कि बहुत बढ़िया लगती है। जस्ट इसके नीचे आओगे आपके यहाँ पे तीनों टाइम के लिए बताया जाता है कि भाई तीन महीने से लेकर के बारह महीने का आपको टाइम यहाँ पे दिया जा रहा है। सो दोस्तों आपको जितनी रिक्वायरमेंट हो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर अपने लोन को आप सेलेक्ट करेंगे। चलिए मान लेते हैं एग्जाम्पल के लिए मुझे एक लाख रुपए ही लेना है और मैं यहाँ पे बारह महीने के लिए लेने वाला हूं। यहाँ पर जो मेरी मंथली ईएमआई आएगी वो दिखा दिया गया कि भाई दस हजार एक सौ सात रुपए की ईएमआई हर महीने की आएगी। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो लगने वाला वो दो परसेंट पर मंथ का लगने वाला है। अगर इसे एनुअली चले जाएंगे तो आप देखें कम से कम ये चौबीस परसेंट पहुंचेगा। और दोस्तों नीचे की तरफ आएंगे, बताया था कि सिर्फ तीन स्टेप आप कंप्लीट करेंगे। तीन स्टेप कंप्लीट करने के बाद आपको ये लोन मिल जाएगा। पहला स्टेप ये होता है जिसमें अपनी बेसिक इन्फॉर्मेशन आप फिलअप करेंगे। दूसरे में ध्यान रखिएगा यहाँ पे upload proof and bank statement आपको देनी पड़ेगी। तीसरा होता है यहाँ पर आपको अप्रूवल मिल जाएगा, एक लाख रुपए लोन तक का मिल सकता है जो कि चौबीस घंटे के अंदर अंदर। फिलहाल यहाँ सिंपल हम प्रोसेस पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे लोगों का अपना अपना एक्सपीरियंस जिन्होंने शेयर कर रखा है, जिनको आप यहाँ पे देख सकते हो। इसके जरिए सिंपल हम अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखेंगे इनके जो लैंडिंग पार्टनर है नीरा के, वो आप यहाँ पे देख पाए, जैसे कि मुथूट फाइनेंस हो गया, आई I F L हो गया, यहाँ पे एच डी वी हो गया, इस तरीके के कई सारे इनके पार्टनर्स हैं। और इसके साथ साथ अगर इनके पास कई सारे क्वेश्चन अगर आपके मन में आते हैं तो उनके यहाँ पर आपको आंसर मिल जाए। जैसे देखिए यहाँ पे हमने क्लिक किया कि भाई एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, इस तरीके से लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या होगा, ऑफर क्या है, ये सारा कुछ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। आप इसको भी जाकर अच्छे से रीड कर सकते हैं। इसके जस्ट बाद सारा कुछ करने के बाद आप नीचे यहाँ पे अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे परमिशन मांगी जाती है, परमिशन को आप देखेंगे, यहाँ पर टिक पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर ओके पे क्लिक करेंगे, आपकी जो परमिशन होगी आप इसे इनेबल कर देंगे, जस्ट जैसे मैंने यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर दिया है। इसके बाद अपना मोबाइल नंबर डालेंगे और यहाँ गेट ओटीपी पे सिंपल सा क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पेज पे आपको अपना यहाँ पे पैन कार्ड और आपको सेल्फी यहाँ पे अपलोड करनी पड़ेगी। सिंपल से आप इस पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपनी सेल्फी को अपलोड कर लेना है। इसके नीचे आपको अपना पैन कार्ड का नंबर एंटर कर देना है। इसके बाद जो भी आपका करंट एड्रेस होगा आप उसको यहाँ पे एंटर कर देंगे। इसके जस्ट बाद दोस्तों देखेंगे नीचे आने के बाद आपसे पूछा जाता है जो आपका करंट एड्रेस है और आपका जो रेजिडेंटल एड्रेस है बिल्कुल सेम है। अगर सेम है तो आप यस पे क्लिक कर दीजिए, सेम नहीं है तो आप दूसरा एड्रेस भी यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे अपने क्रेडिट स्कोर को आपको चेक करना पड़ेगा। नीचे आपको टर्म कंडीशन देगी, सिंपल से आप उस पर टिक कर देंगे, नीचे एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे।
आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर सिंपल सा प्रोसेस पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखेंगे जो भी आपका करंट टाइम का यहाँ पे सिविल स्कोर होगा, वो भी एक्सपीरिया वाला सिविल स्कोर होगा, वो यहाँ पर आपको दिखा दिया जाएगा। उसी सिविल के आधार पर भी आपको यहाँ पे लोन का ऑफर दिया जाएगा। और यहाँ पर आपकी इनकम तो ऑलरेडी पहले उन्होंने बताई थी भाई बारह बारह से जितना ज्यादा रहेगी उतना ज्यादा ही आपके लिए अच्छा रहेगा। फिलहाल हमारे यहाँ सिविल स्कोर इन्होंने चेक कर लिया है, नीचे यहाँ पे continue with loan application sample से क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको वेरीफाई करना पड़ेगा कि आप जो की जो इनकम है, जो आपकी सैलरी है, जो आपके पास पैसे आते हैं, जिस बैंक में आते हैं, उसको वेरीफाई करना पड़ेगा, कंफर्म करना पड़ेगा, जिससे पता चल पाएगा हाँ भाई आपके वास्तव में उतनी इनकम आती है कि नहीं आती है। नहीं तो आपने पता लगा भैया बीस हजार पचास हजार ऐसे बता तो पता साला एक रुपया भी ना आ रहा हो। तो इसलिए आपको यहाँ पे क्लियर करने के लिए अपना पहले अकाउंट नंबर एंटर कर देंगे, एफएससी कोड एंटर कर देंगे। नीचे यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया कि अगर आप नेट बैंकिंग की डिटेल यहाँ पे एंटर करने वाले हैं और उस पर कोई पासवर्ड वगैरह है तो आप इस पर यस पे क्लिक करके पासवर्ड एंटर कर लेंगे, नहीं तो सिंपल सा नो पे क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए दोनों चीजें दिखाई गई हैं, आप यहाँ पे चाहे अपना स्टेटमेंट अपलोड करिए, चाहे यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से इसको वेरीफाई कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे एक चीज क्लियर करना चाहूंगा, जैसे अगर आप नेट बैंकिंग के माध्यम से इसको वेरीफाई करेंगे तो इमीडिएटली तुरंत तुरंत हो जाता है, लेकिन अगर आपने स्टेटमेंट अपलोड किया तो यहाँ पे थोड़ा सा टाइम भी लग सकता है। फिलहाल अगर हमें यहाँ पे स्टेटमेंट अगर अपलोड करनी है तो बहुत ही सिंपल सा रहेगा। सबसे पहले हम यहाँ पे अपने उस बैंक को सिलेक्ट करें जिसमें हमारी इनकम यानी जो हमारी सैलरी आती है। इसके जस्ट बाद देखें दोस्तों जो भी हमारी स्टेटमेंट है हम उसको यहाँ पे अपलोड कर देंगे। इसके बाद अगर स्टेटमेंट में हमने कोई पासवर्ड लगा रखा, नीचे यहाँ पासवर्ड पे एंटर करके उसको पासवर्ड भी एंटर डाल देंगे। अगर नहीं लगा रखा तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इसके जस्ट बाद देखें अगर आपके पास कोई और भी पेज है तो आप उसको भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पूछा जाता है अगर आपके पास रिसेंट मंथ का अगर सैलरी स्लिप है तो आप उसको यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। यस पे क्लिक करने के बाद ऐड सैलरी स्लिप वाले पे क्लिक कर देंगे, अपलोड कर देंगे। अगर लगता है आपके पास नहीं है तो सिंपल सा नो पे क्लिक कर सकते हैं, ये ऑप्शनल दिया गया है, आप इसको नहीं भी करेंगे तो भी इसको आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पे सिंपल सा नो पे क्लिक कर देते हैं और सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। इसके जस्ट बाद देखेंगे दोस्तों आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड का नंबर इंटर कर देना है। स्टार्ट आधार केवाईसी पर सिंपल सा क्लिक कर देंगे तो जो आपकी केवाईसी होगी उसके माध्यम से हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों जो आपके आधार कार्ड में एड्रेस दिया गया है, क्या वो एड्रेस आपका करंट एड्रेस है? अगर है तो आप यस पे क्लिक करिए। अगर आपको लगता नहीं डिफरेंट एड्रेस है, सिंपल सा नो पे क्लिक करके यहाँ पे अपने उस एड्रेस को फिलअप कर सकते हैं। इसके जस्ट बाद आपको सिंपल सा प्रोसेस पे क्लिक कर देना है। तुरंत ही देखेंगे इसके बाद आपको यहाँ पे लोन दिखा दिया था कि आपको लोन के लिए ऑफर कितना किया गया है। जैसे कि मान लीजिए अगर जैसा मेरा सारा कुछ अगर सही था सिस्टम, तो मेरे हिसाब से यहाँ पर एक लाख रुपए का लोन दिखा दिया गया है। हो सकता है कि आपका आपके सिविल के अकॉर्डिंग या फिर आपके डिटेल के अकॉर्डिंग यहाँ पे कम और ज्यादा भी दिखाया जा सकता है। जिसमें हमें बताया जा रहा है कि भैया अगर हमारी जो लिमिट दी गई है एक लाख रुपए दे दी गई है, इंटरेस्ट रेट जो लगने वाला है वो 2.5% का लगने वाला है। और यहाँ पर ट्यूनर टाइम की बात करें तो वो तीन से लेकर अठारह महीने हमें टाइम दिया जा रहा है। जस्ट इसके बाद देखें दोस्तों यहाँ पर आपको अब आगे process to get your loan पे सिंपल से नीचे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पर दोबारा आपसे पूछा जाता है भैया हमें तो हमने तो आपको एक लाख रुपए की लिमिट दे दी है, अब आपको इसमें से कितने पैसे अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करने हैं। जैसे हो सकता है शायद आपका पचास हजार रुपए लेना हो, चालीस हजार रुपए लेना हो, साठ हजार रुपए लेना हो, जितना भी लेना हो आप उसको यहाँ सिंपल सेलेक्ट करेंगे।
नीचे आपको यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग तीनों टाइम दिखा दिया जाएगा। जैसा कि अगर लोन का अमाउंट ज़्यादा रहेगा तो आपको यहाँ पे ज़्यादा टाइमिंग देखने को मिल जाएगा, अगर लोन का अमाउंट कम रहेगा तो टाइमिंग आपको कम देखने को मिल जाएगी। इसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, नीचे आपको क्लियरली मेंशन कर दिया जाएगा कि इस पर रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको कितना देना पड़ेगा। ध्यान रखिए जैसे ढाई परसेंट दिखाया जा रहा है तो ये पर मंथ का रेट ऑफ इंटरेस्ट रहेगा, ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे जो ई एम आई आएगी वह ई एम आई भी आपके यहाँ पे दिखा दी जा रही है ताकि आपको क्लियर पता रहे कि हम कितने महीने लोन ले रहे हैं, कितना ले रहे हैं, कितने की ई एम आई हमारी हर महीने की आएगी। सारा कुछ देख सकते हैं। इसको देखने के बाद जस्ट आपको यहाँ पे गेट माई लोन पे सिंपल आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों देखें यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया जा रहा है कि सत्तानवे हज़ार पाँच सौ रुपये आपका टोटल लोन अमाउंट मिल सकता है, लेकिन यहाँ पे पच्चीस सौ रुपये का बोनस भी दिया जा रहा है। अगर आप चाहें तो उसको यहाँ पे यस पे क्लिक करके उस बोनस को लेने के बाद एक लाख रुपए टोटल लिमिट को ले सकते हैं, जो कि आपको अठारह महीने के लिए यहाँ पे मिल जाएगा। जैसे दोस्तों कि अगर मान लेते हैं आपने बोनस को ऐड करने के बाद एक लाख के पूरी लिमिट को ही लेना चाहते हो तो यहाँ पे देखें जो प्रोसेसिंग फीस आएगी वो चौवन सौ रुपये आएगी, जो जीएसटी लगेगा उस पर वो अट्ठारह परसेंट का लगेगा जो कि नौ सौ बहत्तर रुपये होगा। और जो आपके अकाउंट में पैसा आएगा वो एक लाख रुपये पूरा नहीं आएगा, बल्कि उसमें से सारा कुछ माइनस करने के बाद तिरानवे हजार छह सौ अट्ठाईस रुपये ही आएगा। और इस पे जो मंथली ईएमआई आएगी वो आएगी छह हजार नौ सौ सिक्सटी सेवन रुपीज आएगी। और जो आपकी पहली ईएमआई आएगी, जो लास्ट ईएमआई आएगी उसके बारे में बता दिया गया। इसके बाद यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर दिया गया जितने का आप लोन लेते हैं टोटल आप कितना पे करोगे। जैसे कि अगर हम यहाँ पे अठारह महीने के लिए लोन लेते हैं, एक लाख रुपए का लोन लेते हैं, तो आप देखेंगे यहाँ पे हमें जो टोटल फालतू पैसा पे करना पड़ेगा वो तीस हजार आठ सौ छह रुपए पे करना पड़ेगा, जो कि फालतू पैसा होगा। इसके बाद दोस्तों अगर आपको लगता है ये अमाउंट आपका ठीक है, सारा कुछ आपने चेक कर लिया, आपको लगता है भाई ठीक है मैं इसको ले सकता हूँ, मेरे लिए सुटेबल है, तो यहाँ पे नीचे आपको टर्म कंडीशन दी गई, उसको सिंपल से टिक पे क्लिक करेंगे, गेट माई लोन पे क्लिक कर देंगे। लेकिन उससे पहले हमें एक बार ये भी ट्राई कर लेना चाहिए, अगर हमारा लोन का अमाउंट कम हुआ, मान लीजिए पाँच दस हजार रुपए हुआ, तब हमें कितना ही महंगा पड़ सकता है। तो फिलहाल इसको हम बैक करते हैं और यहाँ पे चलते हैं। यहाँ पे चलने के बाद दोस्तों सिंपल से हम पांच हजार रुपए को सिलेक्ट करते हैं, तीन महीने के लिए लोन लेने वाले हैं। यहाँ पे हमें बताया जा रहा है कि अगर आप चाहो तो पच्चीस सौ रुपए का बोनस को ऐड कर सकते हो, तो टोटल साढ़े सात हजार रुपए का आपका लोन हो जाएगा। अगर मान लीजिए हम पांच हजार रुपए का ही लोन लेते हैं, ठीक है, तो पांच हजार लोन प्रोसेसिंग फीस लगेगी चार सौ पच्चीस रुपया, उस पर जो जीएसटी लगेगी वो छिहत्तर रुपए की लगेगी। जो टोटल हमारे बैंक अकाउंट में पैसा आएगा वो चार हजार चार सौ निन्यानवे रुपया आएगा। और जो इसकी मंथली ईएमआई आएगी वो एक हजार सात सौ इक्यावन रुपये होगी। और जिसकी पहली ईएमआई आएगी उसके बारे में बता दिया गया। जो टोटल फालतू पैसा आप इनको पे करोगे वो छह सौ अठहत्तर रुपये आप इनको पे करोगे। अभी भी आपको डाउट हो रहा होगा ना, मैं एक चीज और भी क्लियर करूंगा आगे चल करके कि भाई हमें वास्तव में महंगा कितना पड़ा। ऐसा नहीं सिर्फ तीस हजार रुपये महंगा पड़ा या सिर्फ छह सौ अठहत्तर रुपये ही महंगा पड़ा क्या, इसको भी आगे हम चल क्लियर करेंगे। फिलहाल जैसे कि हमने समझ लिया भाई ठीक है, मैं यहाँ पर सिर्फ पांच हजार रुपये का लोन लेके मैं ट्राई करके ही देखना है। तो सिंपल से नीचे जाएंगे, टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, गेट माई लोन पे क्लिक कर देंगे। इसके जस्ट बाद देखें दोस्तों यहाँ पर क्लियरली मेंशन कर दिया गया है कि आपका पांच हजार रुपये का लोन यहाँ पर दे दिया जाएगा। इसके लिए दोस्तों आपको यहाँ पे फिल एडिशनल डिटेल पे क्लिक कर देना है। इसके बाद जैसे यहाँ पर आएंगे अपने फादर का नेम डालेंगे, मदर का नेम डालेंगे, अगर हस्बैंड है वाइफ ऐसा कुछ मैटर है तो आप उसको यहाँ पे सिंपल से नाम एंटर कर देंगे। इसके बाद सारी टर्म कंडीशन दिखाई जा रही है, इसको ध्यान से पढ़िएगा। कई लोग इसको बहुत फटाक से इसको स्किप कर देते हैं, यार लोन एग्रीमेंट है क्या करना, नीचे जाकर कंफर्म कर देना। भाई उसमें क्लियरली मेंशन किया गया है कि आपका लोन का अमाउंट कितना है, कितना समय के लिए ले रहे हो, अगर आपने पेमेंट नहीं टाइम से किया तो आपसे एक्स्ट्रा पैसे कितने लिए जाएंगे, चार्जेस क्या क्या लगेंगे, सारा कुछ लिखा रहता है। इसी के बदौलत तो कल को तुम पे वो भैया पैसे वसूलते हैं, कल को सीधे कहें भाई तुमने यहाँ पे तो एग्रीमेंट अपना साइन कर रखा है। तो इसलिए इसको हमेशा पढ़ो, ध्यान से पढ़ो, उसके हिसाब से आगे चलकर काम भी करो, ठीक है। सारा कुछ यहाँ पे देख सकते हैं, नीचे टर्म कंडीशन एक्सेप्ट करो, नीचे कंफर्म पे सिंपल सा क्लिक कर दोगे। इसके जस्ट बाद आ जाएगा आपका सेटअप ऑटो ईएमआई पेमेंट, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा जरूरी है। यहाँ पे होता क्या, पहले आपको भी क्लियर करना चाहूंगा। कई बार लोगों का कमेंट आ जाता है भैया हम जो लोन ले रहे हैं इसकी ईएमआई कब कहां से पे करेंगे। जो लोन आप ले रहे हो, जिस बैंक अकाउंट में ले रहे हो, उसी में ऑटो डेबिट की ईएमआई की सेटअप हो जाता है। हर महीने की जो भी ईएमआई रहेगी ऑटोमेटिक उसी, उसी बैंक में से आपकी डेबिट होती रहेगी। इसीलिए कहते हैं अपने बैंक अकाउंट में पैसे को मेंटेन करके रखना जब भी आपकी ईएमआई डेबिट होने वाली है। अगर ईएमआई डेबिट टाइम से नहीं हो पाती है, अगर आपके अकाउंट में पैसा नहीं होता, फिर उसके ऊपर चार्जेस लग जाते हैं आपके, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, ऑटो डेबिट वाला सेटअप करना पड़ेगा आपको। सिंपल से यहाँ नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक कर देना पड़ेगा। इसके बाद देखेंगे आपके ईमेल आईडी पे एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डालकर सिंपल सबमिट पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद जो भी आपका बैंक की डिटेल है आप उसको यहाँ पे एंटर करेंगे जो आपने कर रखी है। इसके बाद उसको वेरीफाई करने के दो तरीके हैं, डेबिट कार्ड है, दूसरा आपके पास नेट बैंकिंग है। इन दोनों में जो भी हो आपके पास उसके माध्यम से टर्म कंडीशन एक्सेप्ट करेंगे और यहाँ आने के बाद अपनी सारी डिटेल को डालेंगे और आपके पास ओटीपी आएगा। इस तरीके से आप अपने अकाउंट को वेरीफाई भी कर लेंगे और ऑटो डेबिट का सेटअप भी कर लेंगे। इसके जस्ट बाद दोस्तों देखेंगे यहाँ पर जो भी आपने लोन का अमाउंट सेलेक्ट कर रखा था वो लोन का अमाउंट आपको यहाँ पे दिखा दिया जाए। जैसे मान लीजिए अगर हमने यहाँ पे पांच हजार रुपये सेलेक्ट कर रखा था, उसमें हमने ये भी एडिशनल सेलेक्ट कर लिया कि भाई ठीक है हमें यहाँ पे ढाई हजार रुपये बोनस मिल जाए, तो हमारा साढ़े सात हजार रुपये का यहाँ पर लोन का अमाउंट हो गया। ये सिर्फ मेरे को मेनली दिखाने का पर्पज था कि भाई हम दिखा सकें कि ये लोन का अमाउंट हम किस तरीके से लेते हैं, कितना महंगा पड़ता है, कितना सस्ता पड़ता है और प्रोसेस क्या होता है, सबसे ज्यादा जरूरी ये था। प्रोसेस आपने यहाँ पे देख लिया कि भाई आपको एक्स्ट्रा बहुत ज्यादा कुछ नहीं करने की जरूरत है, लेकिन दो तीन चीज ज़्यादा इंपॉर्टेंट, सेल्फी अपलोड करना हो गया आपको, अपने बैंक अकाउंट को वेरीफाई करना पड़ेगा जिसमें आपकी सैलरी आती है, ठीक है, उसको वेरीफाई करना पड़ेगा। उसके बाद आप इस लोन को अकाउंट में लेकर अपने ट्रांसफर कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर एक छोटा सा कैलकुलेशन भी करके दिखा देता हूँ। जैसे कि मान लेते हैं कि हम यहाँ पर एक लाख रुपए का लोन लेने वाले थे, जैसे कि हमने एक लाख रुपए अपना इंटर कर लिया, एक लाख रुपए में से हमारे पास आने वाले थे यहाँ पे तिरानवे हजार छह सौ अट्ठाईस रुपया, यानी कि छह हजार तीन सौ बहत्तर रुपये तो पहले से ही माइनस कर देंगे। इसके बाद जो हमसे एक्स्ट्रा ले रहे हैं वो ले रहे हैं यहाँ पर तीस हजार आठ सौ छह रुपया। तो टोटल आप देखेंगे करीब करीब सैंतीस हजार एक सौ अठहत्तर रुपए आपको फालतू पैसा देना पड़ेगा जब आप एक लाख रुपए का यहाँ से लोन लेंगे, वो भी अट्ठारह महीने के लिए। तो इसलिए आपको लोन को यहाँ पे थोड़ा सोच समझ के लेना है, मतलब लोन तो मिल जाएगा लेकिन सोच समझ के लोगे इस बात के लिए कि महंगा पड़ रहा है, सस्ता पड़ रहा है, या इसके अलावा मेरे पास कोई और बेटर ऑप्शन है या नहीं है, या फिर ऐसा भी हो सकता है शायद जो लोन आप लेने वाले हो, हो सकता है कि बिना लोन लिए भी आपका काम अगर चल जाता तो प्लीज आप चला लीजिएगा, क्योंकि personal loan है, महंगा पड़ेगा, चाहे आप यहाँ से लीजिए चाहे कहीं से भी लीजिए। ये चीजें सिर्फ इसलिए होती है जैसे बहुत ज़्यादा कोई इमरजेंसी हो, कोई मेडिकल कंडीशन ऐसी है जहां पर आपके पास पैसे का कोई ऑप्शन ही नहीं बन पा रहा हो, तो उस कंडीशन के लिए लोन वगैरह देखा जाता है, खासकर personal loan देखा जाता है। ऐसा नहीं होता यार कोई छोटी मोटी जरूरत पड़ी या फिर ऐसा लगा यार कोई शौक पूरा करना, चल भाई मैं लोन ले लेता हूँ, भाई वो बहुत महंगी चीज़ पड़ती है, आगे चल कर आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम भी झेलनी पड़ जाएगी अगर आप टाइम से ईएमआई को पे नहीं कर पाएंगे।
और दोस्तों फाइनली मैंने आपको स्टार्टिंग बता दिया था कि जब भी किसी को लोन लेना है, लोन लेने से पहले अपने एलिजिबिलिटी को जरूर चेक करो कि मैं इसके लिए एलिजिबल हूँ या नहीं हूँ। एलिजिबल होने के बाद उस लोन के लिए अप्लाई करो। ऐसा मत किया करो कि यार अप्लाई कर दिया फिर नहीं मिल रहा, फिर कमेंट करते हो यार कि भाई आपने वीडियो बनाई हमें लोन तो मिला नहीं। भाई लोन मैं दिलाने वाला कौन हो सकता हूँ? मैं तो सिर्फ जानकारी दे सकता हूँ, लेने वाले तो आप हो, एलिजिबिलिटी आपकी अपनी है ना। मैं ले रहा हूँ, मेरे को मिल गया, मिल गया इसलिए मैं एलिजिबल हूँ उसके लिए। और पहले मैं भी खुद भी बता के चल रहा हूँ भाई एलिजिबिलिटी क्या है, ऐसा नहीं भाई मैंने छुपा लिया भाई एलिजिबिलिटी बताऊंगा ही नहीं आपको, बताऊंगा नहीं भाई क्या मांगा जा रहा है क्या नहीं मांगा जा रहा। हाँ, अप्लाई करते समय सारी जानकारी साथ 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 भी शेयर करता हूँ ताकि सारी चीज़ क्लियर हो पाए कि हाँ भाई ठीक है, यहाँ पे हमने ये फिलअप किया, यही फिलअप किया, यहाँ पे ये चीज़ रिक्वायरमेंट मांगी गई। आप अपना पाँच दस मिनट अपनी वीडियो को देख के सारी चीज़ क्लियर पहले कर लो, उसके बाद ही तो अप्लाई करोगे। वीडियो देखने का फायदा तो आपको ये मिल गया ना कि भाई पहले हम पहले फंसे नहीं है, पहले हमने टाइम नहीं खराब किया, पहले अपने सिविल इंक्वायरी नहीं लगी, उससे पहले हमें सारी जानकारी मिली क्या प्रोसेस है, अब फिर उसके बाद हम जाके यहाँ पे अप्लाई करने वाले हैं। सो दोस्तों यहाँ पे बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये हो जा रही है कि मेरी वीडियो हमेशा बार बार लंबी हो जा रही है, क्योंकि मैं समझाने की पूरी कोशिश करता हूँ, डिटेल बताने की कोशिश करता हूँ, ये नहीं पता मुझे कोई वीडियो लाइक कर भी रहा है या नहीं कर रहा है, चैनल सब्सक्राइब कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। शायद उम्मीद करूँगा आप लोग अच्छे आदमी हो, कर भी दोगे। चलो फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।